Hello students, welcome to MOS classes. आज हम एट्थ क्लास हिंदी NCERT के चैप्टर नंबर फोर दीवानों की हस्ती को पढ़ेंगे, यानी कि रीड करेंगे। तो दीवानों का मतलब होता है ऐसे लोग जो हर हाल में खुश रहते हैं और खुशियां बांटते हैं। वो सुख दुख की परवाह नहीं करते, जहां भी जाते हैं लोगों के साथ खुशियां बांटते हैं, उन्हें खुश रखते हैं। तो आइए इस कविता को पढ़ते हैं। हम दीवानों की क्या हस्ती है, आज यहाँ कल वहाँ चले, मस्ती का आलम साथ चला, हम धूल उड़ाते जहाँ चले। तो यहाँ पर कवि ये कह रहा है कि हम दीवानों की क्या हस्ती है, आज हम यहाँ हैं तो कल वहाँ है, यानी कि हम एक जगह नहीं टिकते। आज अगर हम यहाँ हैं तो यहाँ लोगों में खुशियाँ बांट रहे हैं, कल को कहीं और जाएंगे तो वहाँ लोगों में खुशियाँ बांटेंगे। और हम जहाँ भी जाते हैं खुशियों का संसार हमारे साथ जाता है। आए बनकर उल्लास अभी, आंसू बनकर बह चले अभी, सब कहते ही रह गए अरे तुम कैसे आए कहाँ चले। तो यहाँ पर कवि ये कह रहा है कि जब हम दीवाने लोगों के बीच में जाते हैं तो खुशियाँ बांटते हैं, खुशियाँ फैलाते हैं, लेकिन जब हम वहाँ से जाते हैं तो लोगों के मन उदास हो जाते हैं और वो ये कहते हैं कि अरे तुम अभी तो आए थे और अभी जा भी रहे हो। यानी कि लोगों को ऐसे दीवानों का साथ बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि ऐसे लोग सभी के साथ खुशनुमा माहौल बनाते हैं और ऐसे लोगों के साथ लोगों को बहुत खुशी मिलती है और इनके साथ बिताया गया समय बहुत जल्दी बीत जाता है। और लोग कहते हैं कि तुम इतनी जल्दी जा रहे हो, यानी कि लोग ऐसे दीवानों के साथ और रहना चाहते हैं, इनके साथ और खुशियां पाना चाहते हैं। और जब ये दीवाने ऐसे मस्त मौला लोग जो सबके साथ खुशियां बांटते हैं, जब ये किसी के साथ रहकर बिछड़ते हैं, वहां से जाते हैं, तो वो लोग उदास हो जाते हैं कि तुम इतनी जल्दी क्यों जा रहे हो। किस ओर चले यह मत पूछो, चलना है बस इसलिए चले, जग से उसका कुछ लिए चले, जग को अपना कुछ दिए चले। यानी कि लोग जब हम दीवानों से ये पूछते हैं कि तुम किस तरफ जा रहे हो, कहाँ जा रहे हो, तब हम उनसे कहते हैं कि ये मत पूछो कि हम कहाँ जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं। जीवन ठहरने का नहीं बल्कि चलने का नाम है, इसलिए हम खुशियां बांटते चले जा रहे हैं।
और संसार के लोगों से उनका कुछ दुख दर्द हम ले लेते हैं और अपनी खुशियाँ उनको दे देते हैं। जैसा कि यहाँ पर कवि ने कहा है, जग से उसका कुछ लिए चले, यानी हम लोगों के दुख दर्द ले लेते हैं, जग को अपना कुछ दिए चले। और ये जो दीवाने होते हैं, ये दुनिया को, लोगों को अपनी खुशियाँ बांटते हैं ताकि लोगों को अच्छा लगे। और जब ये दीवाने कुछ समय लोगों के बीच में रुककर वहाँ से चलते हैं तो लोग कहते हैं कि कहाँ जा रहे हो? तब ये दीवाने कहते हैं, हमसे ये मत पूछो हम कहाँ जा रहे हैं, क्योंकि जीवन रुकने का नहीं बल्कि चलने का नाम है। दो बात कही दो बात सुनी, कुछ हंसे और फिर कुछ रोए, छककर सुख दुख के घूंटों को हम एक भाव से पिए चले। यहाँ पर कवि ये कह रहा है कि जब दीवाने लोगों के साथ मिलते हैं तो वो लोगों की बातें सुनते हैं और कुछ अपनी बातें उनको सुनाते हैं। और ये दीवाने लोगों के साथ अपनी खुशियाँ बांटते हैं और उनके चेहरों पर मुस्कान लाने की कोशिश करते हैं, उनके सुख दुख में शामिल होते हैं और उनके साथ सहानुभूति के दो चार आँसू भी बहाते हैं। यानी कि जब ये दीवाने लोगों से मिलते हैं तो लोगों के दुख ये सुनते हैं और अपनी खुशियाँ उनके साथ बांटते हैं ताकि उन लोगों का दिल हल्का हो जाए, यानी ये एक दूसरे के सुख दुख बांटने में विश्वास रखते हैं। लेकिन इन दीवानों के लिए सुख दुख एक समान है, ये हर हाल में खुश रहते हैं। ये तो बस ये चाहते हैं कि जो दूसरे लोग हैं वो अपने दुखों को भूल जाएँ और खुश रहें। हम भिख भिखमंगों की दुनिया में स्वच्छंद लुटाकर प्यार चले, हम एक निशानी सी उर पर ले असफलता का भार चले। तो यहाँ पर ये दीवाने ये कह रहे हैं कि हम इस संसार के लोगों को जो भिखमंगों की तरह रहते हैं, हर वक्त उदास रहते हैं, निराश रहते हैं, उन्हें लगता है कि हमारी दुनिया में, हमारे हमारे जीवन में तो सिर्फ दुख ही दुख है। हमने पूरी कोशिश की, हम दीवानों ने पूरी कोशिश की कि उनके जीवन में हम अपना सारा प्यार लुटा दें, सारी खुशियाँ लुटा दें, लेकिन उसके बावजूद भी हम उनके जीवन से उनकी उदासी को पूरी तरह से निकाल नहीं पाते। हम अपना सारा प्यार उनको लुटाने के बाद भी वो लोग उदास ही रहते हैं, उनकी वो उदासी खत्म ही नहीं होती। और इसे ये दीवाने अपनी असफलता मानते हैं और इस असफलता का भार वो अपने ऊपर महसूस करते हैं। यानी कि इन दीवानों को ये बात बुरी लगती है कि हम इतना प्यार बांट रहे हैं लोगों के बीच में, लेकिन लोग फिर भी निराश रहते हैं, फिर भी उदास रहते हैं।
अब अपना और पराया क्या, आबाद रहे रुकने वाले। हम स्वयं बंधे थे और स्वयं हम अपने बंधन तोड़ चले। तो यहाँ पर कवि ये कह रहा है कि जो दीवाने होते हैं, उनका कोई अपना नहीं होता, कोई पराया नहीं होता। वे तो सभी को एक ही भाव से देखते हैं और दीवाने अपने परायपन की भावना से ऊपर उठ चुके हैं। उनका जीवन तो यूँ ही चलते फिरते बीत जाएगा। उनकी अभिलाषा यह है कि जहाँ भी वो रुककर जीवन व्यतीत कर रहे हैं, वहाँ पर लोगों के साथ हँसी खुशी बांटे, अपनी मुस्कुराहटें बांटें। और ये बंधन हमने स्वयं अपने लिए बांधे थे, जिन्हें तोड़कर अब हम दूसरी जगह जा रहे हैं। यानी कि दीवाने कभी भी एक जगह पर बंद कर नहीं रहते, वो एक जगह रहते हैं, वहाँ के लोगों में खुशियाँ बांटते हैं, फिर वो दूसरी जगह चले जाते हैं और फिर वहाँ के लोगों में अपनी मुस्कुराहट, अपनी खुशियाँ बांटते हैं। यानी कि दीवाने एक जगह बंद कर नहीं रह सकते। आई होप स्टूडेंट्स आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.